पूरे दुनिया में भारत एक मात्रेसा देश है जहां 20 लाख हिविय मसीन गायव हो जाने के बाद भी चुनाव को रद नहीं किया जाता है लेकिन एक पे परलीक हो जाने पे पूरे परिक्षा को रद कर दिया जाता है ये डिजिटल इंडिया का खेल है याद रखिएगा आयोग की महरबानी है यही कारण है कि लगातार देश का लोक्तंत्र लुट रहा है जिस इभियम मसीन को एस्ट्रोंग रूम में होना चाहिए वो इभियम मसीन कभी भाजपा नेता के घर में पकरे जाते है तो कभी होटल में पकरे जाते है तो कभी बीयर बार में पकरे जा लेकिन चुनाव आयोग खामोश आते हैं लेकिन चुनाव आयोग नहीं देश का आयोग नहीं बलके लाध का आयोग है मोधी जी कहेंगे उठ तो उठ, मोधी जी कहेंगे बैठ तो बैठ, देश की मीडिया भी खामोस है, मीडिया तो एक कदम आगे है, मीडिया काती है आएंगे तो मोधी जी ही आएंगे, मोधी जी पुर्ण बहुमत के साथ आएंगे, क्यों काते हैं, क्योंकि मीडिया की पोल ख पिर देश की मीडिया कैसे सवाल करेगी कि मौव में सरकों पे पक्रा गिया इभी मसीन कहां से आया मिर्जापुर में पक्रा गिया मौव में पक्रा गिया दुमर्या में पक्रा गिया चंदोली में पक्रा गिया बिहार के सारन और महराजगे पक्रा गिया गाजीपुर में पक इस आरे में सब को खारिज कर रही है आप वीडियो देखिये किस तरह से देश का लोग टंत्र आज खत्रे में है आप वीडियो देखिये लाओ अभी और नहीं है अंधर कज़े उतर रहा हैं यह लोग कुछ बता नहीं रहे जो किसी पार्ड़े के लोग नहीं आपे किसी पार्ड़े के लोग नहीं है आपे रूम नंबर 10 रूम नंबर 10 में जो है आज भीम मस्शिन लाई जा रही है एक पीकप से यह लोग उतार है देखिये रूम नंबर 10 सरे ही भीम पे लाया है अभी पीगप से उतर रहा है पहले रिख से पढ़े है उसके बार अभी उतर रहा है वह यह है अभी अपर इसक्त बात है कहां जो ला रहा है। लोकतंत्र की हत्या की जा रही है। देश की मेडिया भी एक्सपोज हो जाए और चुनाव आयोग भी एक्सपोज हो जाए आप सेयर कीजिए और अपने लोकतंत की रखवाली खुद कीजिए आप सेयर कीजिए